मणिपुर में अभी दो समुदायों के बीच चल रहा बवाल थमने का नाम नहीं ले रहा है। रोजाना राज्य में टकराव की खबरें सामने आ रही हैं। वहीं दो महिलाओं के उत्पीड़न का 4 मई की घटना का वीडियो वायरल होने के बाद बीजेपी बुरी तरह से घिर गई है। विपक्ष संसद में पीएम मोदी के बयान की मांग पर अड़ा है, लेकिन मोदी ने संसद के बाहर 36 सेकंड तक मणिपुर पर बोलने के बाद फिर मौन धारण कर लिया है। तो वहीं मणिपुर में हो रहे बवाल का सबसे ज्यादा असर पड़ोसी राज्य मिजोरम में देखने को मिल रहा है। संसद के मानसून सत्र में मणिपुर टकराव को लेकर बवाल मचा हुआ है। केंद्र सरकार और विपक्षी दलों के बीच इस मुद्दे पर लगातार गतिरोध बना हुआ है, लेकिन देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस मामले पर अपनी जुबान खोलने को तैयार नहीं है। लोकसभा की कार्रवाई शुरू होते ही विपक्ष ने मणिपुर हिंसा और, और पीएम मोदी के संसद में न होने पर नारेबाजी शुरू कर दी, जिसके चलते स्पीकर ओम बिरला ने कार्रवाई को स्थगित कर दिया। राज्यसभा में कार्रवाई 27 मिनट तक चली, लेकिन सभापति जगदीप धनखड़ और डेरेक ओब्रायन के बीच बहस होने के कारण इसे 31 जुलाई तक के लिए स्थगित कर दिया गया। दूसरी ओर आज Supreme Court में भी मणिपुर को लेकर सुनवाई हुई थी। केंद्र सरकार ने Supreme Court में हलफनामा दायर किया, जिसमें दावा किया गया कि राज्य के हालात तेजी से सुधर रहे हैं। 18 जुलाई के बाद राज्य में किसी की जान नहीं गई है। आज इस मामले पर Supreme Court से बड़ा फैसला आने की उम्मीद थी, लेकिन सीजीआई डीवाई चंद्रचूड़ का स्वास्थ्य सही नहीं होने के चलते मामले पर सुनवाई नहीं हो सकी। मणिपुर में चल रहे टकराव का असर पड़ोसी राज्यों पर भी दिख रहा है। डर की वजह से मिजोरम में रह रहे मैतेई समुदाय के 700 से ज्यादा लोगों ने पलायन कर लिया है। विपक्षी पार्टियों और अन्य नागरिक समाज संगठन की मांग को ध्यान में रखते हुए मणिपुर की एन बीरेन सिंह सरकार ने यह फैसला लिया है कि वो इस महीने की आखिरी या अगस्त के शुरुआती हफ्तों में विधानसभा का सत्र बुलाएगी। DB Live की रिपोर्ट।